हेलो व्यूअर्स, मैं कशिश और स्वागत है आपका next nine news में। इस रिपोर्ट में हम बात करेंगे ऐसी एक्ट्रेस की जो अपने ज़माने की बेहद ही खूबसूरत और टैलेंटेड एक्ट्रेस रही है। जी हाँ, बात हो रही है यहाँ पर meenakshi seshadri की। याद ही होगा आपको कि दामिनी मूवी में किस तरह से बेहतरीन अपना अदाकारा के साथ निभाती हुई नजर आई थी और लोगों ने उनकी इस एक्टिंग को कितना ज़्यादा पसंद किया था। साथ ही साथ उनकी फिल्म अनिल कपूर के साथ आई घर हो तो ऐसा में भी उनकी एक्टिंग दमदार थी। फिल्म कोई भी हो, लेकिन मीनाक्षी ने अपनी हर एक फिल्म में बहुत ही दमदार एक्टिंग की है और लोगों को वो बहुत ज़्यादा पसंद भी आती थी। नाइन्टी और एटी के दशक में उनको खूबसूरत एक्ट्रेस में से एक माना जाता था और बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग लिस्ट भी उनकी बन चुकी थी। हर कोई चाहता था कि मीनाक्षी ही आने वाली फिल्मों में दिखाई दे। और साथ ही साथ आपको ये भी बताते चले कि एक नज़र आती थी और वो फैंस लगातार चाहते थे कि वही फिल्म करे और वही हमको हर फिल्म में नजर आए। लेकिन हम आज इस रिपोर्ट में ये बात करेंगे कि आखिरकार मीनाक्षी अचानक से गायब कहाँ हो गई और मीनाक्षी आजकल अपनी जिंदगी किस तरीके से गुजारते हुए नजर आ रही है और उनका लुक किस तरीके से बदला है, क्योंकि उस समय पर तो वो बहुत जवान नजर आती थी और लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आती थी, लेकिन आज के टाइम में उनकी कितनी फैन फॉलोइंग है ये भी हम आपको इस रिपोर्ट में जरूर बताएंगे। तो इन सब जानकारियों के लिए लगातार बने रहिए इस रिपोर्ट में।
बता दें कि meenakshi seshadri बॉलीवुड की एक ऐसी एक्ट्रेस रही है जिन्होंने न केवल अपनी एक्टिंग से बल्कि अपने अंदाज और खूबसूरती से फैंस का दिल जीत लिया था। अस्सी और नब्बे के दशक में सुपरहिट फिल्मों में काम करने वाली मीनाक्षी फिलहाल तो फिल्मों से दूर है। meenakshi seshadri ने कई बड़े सितारों के साथ फिल्मों में काम किया है, जिसमें से एक है दामिनी। जी हाँ, बता दें कि इस फिल्म के किरदार और अंदाज ने फैंस का दिल जीत लिया था। यह फिल्म साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म को तकरीबन अट्ठाईस साल होने जा रहे हैं और इन अट्ठाईस सालों में एक्ट्रेस का लुक भी पूरा बदल गया है। तो चलिए आपको बताते हैं कुछ और। meenakshi seshadri पर्दे पर भले ही नज़र नहीं आती हो, लेकिन वे फैंस के दिलों में खास जगह बना चुकी है। मीनाक्षी आए दिनों अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर कुछ ना कुछ ज़रूर शेयर करती रहती है। वहीं उनकी कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इन तस्वीरों में वे डॉगी के साथ खेलती नजर आ रही है। वहीं दूसरी तस्वीर में मैं लाल रंग की टी शर्ट में नजर आ रही है। इस तस्वीर को देखने के बाद फैंस काफ़ी हैरान हो गए। एक फ़ैन ने कमेंट कर पूछा, ये सच में आप ही हो क्या, यकीन नहीं हो रहा। वहीं दूसरे यूज़र ने लिखा, आप तो पूरी ही तरह बदल गई हो।
meenakshi seshadri के काम की बात करें तो उन्हें नाइनटीन नाइंटी सेवन में दो राहें में आखिरी बार देखा गया था। इसके अलावा वे कई बड़ी फिल्में कर चुकी हैं, जैसे घातक, डुएट, आदमी खिलौना है, अकेला, जुर्म, बेटी, दो गुलाब, लव मैरिज। जी हाँ, आगे भी बताते हुए चले, हिंदी सिनेमा जगत में नाइनटीन एट्टी और नाइनटीन नाइंटी का दशक बहुत ही सुनहरा था। इस समय बॉलीवुड ने अपनी तकनीक और कार्यशैली में बहुत बदलाव किए। साथ ही इस समय ही बेहतरीन सितारों का आगमन भी हुआ था, जिन्होंने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को पूरे तरीके से बदल कर रख दिया था। इनमें से कुछ सितारे तो आज भी बॉलीवुड के आसमान पर जगमगा रहे हैं, पर कुछ अब इस चकाचौंध से दूर जा रहे हैं। इनमें से ज़्यादातर अभिनेत्रियां हैं जिन्होंने अपने करियर के दौरान तो खूब वाहवाही बटोरी, पर बाद में शादी करके अलग हो गई। ऐसी एक अभिनेत्री है meenakshi seshadri. ये वही अभिनेत्री है जिन्होंने दामिनी, हीरो और घातक जैसे फिल्मों में अपने अभिनय से लोगों के सामने साबित कर दिया कि अभिनय से खूबसूरती की मोहताज नहीं। अगर आप में अभिनय की कला है तो आप असाधारण भी दिखती हैं तो भी आपको फिल्म इंडस्ट्री में पहचान मिल सकती है। हालांकि कई लोग मीनाक्षी की सफलता के पीछे राजकुमार संतोषी का बड़ा हाथ मानते हैं, पर सच तो यह है कि मीनाक्षी एक बेहतरीन अभिनेत्री होने के साथ साथ उम्दा डांसर भी थी। उनकी अदाकारी में उनका नृत्य सबसे सशक्त पक्ष होता था। आज meenakshi seshadri के बारे में कुछ और भी आपको बताते हुए चलते हैं। बता दें, उनका जन्म सोलह नवंबर नाइनटीन सिक्सटी थ्री को सिंदरी, झारखंड में हुआ था। उनके बचपन का नाम शशिकला शेषाद्री था, जिसके बाद वे राजकुमार संतोषी ने फिल्मों में आने के बाद बदल दिया। meenakshi seshadri के माता-पिता मूलतः तमिलनाडु से आए थे, पर झारखंड ने खनन उद्योग में काम करने के कारण उनके पिता को झारखंड में बसना पड़ा। meenakshi seshadri की पढ़ाई झारखंड और दिल्ली में हुई। उन्होंने बचपन में ही भरतनाट्यम सीखा था। इसके बाद आगे जाकर उन्होंने चार अन्य शास्त्रीय नृत्यों को भी सीखा। पढ़ाई के दौरान ही साल नाइनटीन एटी वन में उन्होंने मिस इंडिया प्रतियोगिता में हिस्सा लिया और सत्रह साल की उम्र में भारत की सबसे कम उम्र की मिस इंडिया बनी। अठारह साल की उम्र से ही उनके पास मॉडलिंग और फिल्मों के ढेर सारे ऑफर आने लगे। साल नाइनटीन एटी टू में फिल्म पेंटर बाबू से मीनाक्षी ने अपने करियर की शुरुआत की, लेकिन इस फिल्म में उनके करियर को कुछ खास फ़ायदा नहीं हुआ। इसके अगले ही साल आई सुभाष घई की blockbuster film Hero film superhit रही और इसने मीनाक्षी को फिल्म इंडस्ट्री में हिट करा दिया। इसके बाद तो meenakshi seshadri ने लंबे अरसे तक पीछे मुड़कर ही नहीं देखा। दामिनी में बेहतरीन अभिनय के लिए उन्हें सबसे ज़्यादा चर्चा मिली। इस फिल्म में उनके अभिनय से साबित कर दिया कि बॉलीवुड में महिला प्रधान फिल्में भी चल सकती हैं।
उनकी कुछ अन्य फिल्म और हिट फिल्में हैं घातक, आदमी खिलौना है, क्षत्रिय, अल्लाह रखा, साधना। उनकी आखिरी फिल्म नाइनटीन नाइंटी सिक्स में आई सुपरहिट फिल्म घातक थी, जिसके निर्देशक राजकुमार संतोषी थे। माना जाता है कि बॉलीवुड में राजकुमार संतोषी ने मीनाक्षी के करियर में अहम रोल अदा किया। राजकुमार संतोषी ने एक समय अपनी अधिकतर फिल्मों में मीनाक्षी को ही हीरोइन के रूप में साइन किया, जिसमें घायल, दामिनी, घातक जैसे सुपरहिट फिल्में शामिल थीं। मीनाक्षी को लगातार अपनी फिल्मों में लेने का राज उस समय खुला जब संतोषी ने एक दिन मीनाक्षी के आगे अपने प्यार का इजहार कर दिया। हालांकि मीनाक्षी ने उन्हें इनकार कर दिया था। इसके बाद मीनाक्षी ने हरीश मैसूर नामक एक बैंकर से शादी कर ली। आज उनका एक बेटा और बेटी है। meenakshi seshadri अपने परिवार के साथ इन दिनों टेक्सास में रहती है और वह नृत्य भी सिखाती है। meenakshi seshadri को लोग जब भी उनकी फिल्में देखते हैं तो उनकी बेहतरीन अदाकारी और नृत्य क्षमता की वजह से याद किया जाता है। लेकिन अब आपको ये भी बताते चले कि अगर आज के टाइम की हम बात करें तो meenakshi seshadri का पूरा लुक बदल चुका है और लोग हैरान हैं कि एक समय पर इतनी ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाली महिला यानी कि एक्ट्रेस, अभिनेत्री आज थोड़ी ऐसी दिख रही है तस्वीरों के हिसाब से, इसलिए लोगों को इस बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं हो पा रहा है। इसके साथ साथ ही आपको बता दें कि उन्होंने अपने करियर में बहुत सारी फिल्में की और हमेशा ही लोगों की पसंद भी रही है। लेकिन अब वो फिल्मों से दूर है तो लोग उन्हें आज भी याद करते हैं। लेकिन अपने फैन से जुड़े रहने के लिए वो लगातार अपना इंस्टाग्राम भी यूज़ करती ही रहती है। इंस्टाग्राम पर आए दिन नए पोस्ट अपलोड करती है जिसको फैंस बहुत ज़्यादा लाइक और पसंद करते हैं, कमेंट्स भी करते हैं उनकी खूबसूरती को देखकर। लेकिन उम्र के हिसाब से लुक बदल जाना एक आम बात है और वही meenakshi seshadri के साथ भी होता दिखाई दिया है। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि ऐसी बहुत सारी फिल्में थी जो उन्होंने की है और सुपर डुपर हिट भी गई है। सनी देओल के साथ उनकी जोड़ी काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आई थी। उसके साथ साथ ऋषि कपूर के साथ भी उनकी जोड़ी बहुत बेहतरीन थी। लेकिन फिर भी उनको इंतज़ार यही था कि और वो और भी ज़्यादा काम करें। लेकिन शादी के बाद वो फिल्म इंडस्ट्री को छोड़ के टेक्सास में बस गए अपने पति के साथ। जी हाँ, वही।
ये तो आपने सुना ही कि लाइफ में कितने चेंजेस आए, उन्होंने फिल्में करना क्यों बंद कर दिया और क्यों वो आगे जिंदगी में ये सब काम नहीं करना चाहती थी। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले कि अगर उनकी आखिरी फिल्म की बात की जाए तो नाइनटीन नाइंटी सेवन में दो राहें आई थी, जिसमें वो बेहतरीन रोल करते हुए नजर आई थी और लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी। लेकिन किसी ने नहीं सोचा था कि इस फिल्म के बाद मीनाक्षी हमें कभी टीवी स्क्रीन पर दिखाई ही नहीं देगी। ना तो वो कभी अवार्ड्स फंक्शन में पहुंचती है, ना ही कभी इवेंट्स में नजर आती है। कहाँ थी कहाँ नहीं वो हमने आपको इस रिपोर्ट में जरूर बताया। लेकिन इसके साथ साथ बता दें कि कई ऐसी बड़ी फिल्में कर चुकी है मीनाक्षी, जिनका नाम है घातक, ड्यूट, आदमी खिलौना है, अकेला, जुर्म, बेटी, दो गुलाब, लव मैरिज, और ये सारे फिल्में सुपर डुपर हिट गई है। तो अपनी फेवरेट एक्टर मीनाक्षी के बारे में ये सारी जानकारी सुन के आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT nine news.